गोपाष्टमी पर किया गया गौ माता का पूजन, मांगा विश्व शांति का आशीर्वाद। कथा में बताए गए गौ माता के पूजन के लाभ। झांसी गोपाष्टमी पर गौ माता का पूजन किया गया। गाय मां की पूजा कर विश्व शांति बनाए रखने की कामना की गई। कथा में माता गौ की महिमा विस्तार से बताई गई। अंतर्राष्ट्रीय कृष्णभावनामृत संघ के तत्वावधान में अंदर सैंयर गेट स्थित इस्कॉन मंदिर के पावन प्रांगण में गोपाष्टमी पर्व हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। भक्त पियूष रावत ने गौ माता की महिमा बताई। भगवान ने स्वयं अपने मुख से बोला है, कलयुग में गौ माता की भक्ति ही बैकुंठ का मार्ग दिखा सकती है और बैकुंठ ले जा सकती है। गौ माता यदि किसी का भाग्य यदि बदल सकती हैं तो गौ माता ही एक ऐसी शक्ति है जो सबके भाग्य बदल सकती हैं। और आओ हम सब मिलकर गौ सेवा करें, गोपालन करें। हम सभी गौ माता से विश्व शांति का आशीर्वाद मांगा। इस्कॉन मंदिर में सुबह मंगल आरती हुई। प्रातःकाल गाय माता का अभिषेक किया गया। नए परिधान धारण कराए गए, उनका श्रृंगार किया गया। गौ माता के अंग में मेहंदी, हल्दी रंग के छापे लगाए गए। दीपदान किया। धूप दीप, अक्षत, रोली, गुड़ आदि वस्त्र तथा जल से गाय का पूजन किया गया। धूप दीप से आरती उतारी गई। प्रसाद भोग लगाया गया। गाय की परिक्रमा भी की गई। गौ कथा को कहते हुए मंदिर के ब्रह्मचारी ब्रज जन रंजन दास प्रभु ने बताया कि दीपावली के बाद आने वाली कार्तिक शुक्ल अष्टमी को गोपाष्टमी पर्व के रूप में मनाया जाता है। इस दिन गौ ग्वाल और भगवान श्री कृष्ण का पूजन करने से विशेष लाभ मिलता है। गाय को माता का स्थान दिया गया है, अतः गाय को गौ माता भी कहा जाता है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार इसी दिन भगवान श्री कृष्ण ने गौचारण लीला शुरू की थी। कार्तिक शुक्ल अष्टमी के दिन माँ यशोदा ने भगवान कृष्ण को गौ चराने के लिए जंगल भेजा था। गाय की पूजा करने से लोगों के कष्ट खत्म हो जाते हैं, मनुष्य को धर्म लाभ प्राप्त होता है। मंदिर में विराजे भगवान राधा कृष्ण जी की विशेष पूजा अर्चना गोपाष्टमी पर की गई। जल्द सुबह से शुरू हुआ कार्यक्रम देर रात्रि तक चलता रहा। इस अवसर पर मंदिर के प्रमुख सहयोगी सुरेंद्र राय, महेश सराफ, राजीव अग्रवाल, अशोक सेठ, मनीष नीखरा, रमेश राय, अजय अग्रवाल, प्रिया गोविंद दास, आर के टेलर, प्रभात शर्मा, मुकेश अग्रवाल, विनोद अवस्थी, विकास अवस्थी, अशोक गुप्ता, ब्रजजन दामोदर बंधुदास, भक्त रोशन, भक्त विपिन, कन्हैया ठाकुर, सुंदर मोहन, विजय साहू, दिलीप साहू, भूपेंद्र रायकवार आदि उपस्थित रहे। संयोजक संचालन व आभार पीयूष रावत ने व्यक्त किया।